नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप सब मैं आशा करता हूँ, आप सब बहुत अच्छे से होंगे, मैं सुमिष शर्मा टेक्षम चनल में आप सब का एक बहुत फिर से स्वागत करता हूँ, दोस्तों आज के वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप OBS Studio के अंदर ए यहां पर मैंने अपना DSLR कैमरा ले लिया है और दो webcam मैंने यहां पर connect कर रखे हैं, अगर आप एक से ज़्यादे camera को connect करना चाहते हो, आपके पास अगर कोई video camera है, कोई DSLR camera है, या फिर आपके पास कोई camcoder है, उसे भी आप connect कर सकते हो अपने PC से, अब DSLR या video camera को अपने PC स connect करने के लिए, आपको एक HDMI केवल की जरूत पड़ेगी, जिसके एक end पर normal HDMI connector होना चाहिए, और दूसरे end पर mini HDMI connector होना चाहिए, इसके अलावा आपको एक capture card की जरूत पड़ेगी, आप इस तरह का कोई भी capture card ले सकते हो, जैसे मैं यहां पर अपना DSLR camera connect कर रहा हूं, तो एक capture card मैं इस तरह का यहां पर इसके साथ connect कर दूँगा, अगर आप कोई दूसरा video camera या फिर DSLR connect करना चाहते हो, तो उसके साथ भी आपको इस तरह के अलग-अलग आपको capture card लगाने पड़ेंगे, और अगर आप एक मालदार आदमी हो, आपके पास पैसे का कोई दिक्कत नहीं है, आपके budget की कोई problem नहीं है, तब आप बहाँ पर capture card भी ले सकते हो, उसके अंदर आपको चार port मिल जाते हैं, यानि चार camera आप एक साथ connect कर सकते हो, आपको अलग-अलग capture card की जरूरत नहीं पड़ेगी, तो हम यहाँ पर use कर रहे हैं Oxlo का capture card, तो सबसे पहले मैं अपना DSLR camera connect करता हूँ अपने PC से, HDMI केवल का जो normal वाला port है, भहाँ पर हम इस capture card को connect कर देते हैं, यह capture card मैंने HDMI केवल से connect कर दिया, और HDMI केवल का जो दूसरा end है, वो हम अपने DSLR camera पर connect कर देंगे, और यह जो DSLR camera मैं use कर रहा हूँ, यह Canon 200D है, तो HDMI के वल के through मैंने DSLR camera connect कर दिया है, और यह capture card है, यह direct हम अपने PC के, USB port पर connect कर देना है, USB 3.0 पर हम इसे connect करना है, तो यहाँ पर मैंने DSLR camera connect कर दिया, और एक webcam मैंने अपना यहां पर connect कर दिया है, और दूसरा webcam मैंने यहाँ पर connect कर दिया है, तो तीन camera हमारे यहाँ पर connect हो गए, आप चाहों तो तीनों आप DSLR camera भी यूज कर सकते हो और आप अपने video camera भी यूज कर सकते हो अब हम चलते हैं अपने OBS studio पर यहां पर हमने OBS studio open कर लिया है और सबसे पहले हम यहां पर जो भी camera हमने यहां पर connect की हैं उन सब का हम अलग-अलग scene यहां पर बना लेंगे तो यहां पर scene में नीचे plus के बटन पर click करेंगे और यहां पर इस scene का हम नाम दे देते हैं इस scene का नाम हमने दे दिया DSLR camera उसके बाद OK पर click करेंगे अब यहां sources में प्लस के बटन पर किलिक करेंगे और यहाँ पर हम video capture device पर किलिक करेंगे अब video capture device हमने यहाँ पर select कर ली उसके बाद ok पर किलिक करेंगे अब यहाँ से हम अपना DSLR camera select कर लेंगे जो हमारा DSLR camera है वो हम select करेंगे तो DSLR camera हमारा आएगा USB 3.0 capture ये वाला जो option आ रहा है इसे select करेंगे ये हमारे DSLR camera का option है DSLR camera अभी हमने on नहीं किया है तो मैं अपने DSLR camera को यहां पर on कर देता हूँ तो ये हमारा DSLR camera का scene हमने आप पर create कर लिया उसके बाद अब हम एक नया scene create करेंगे अपने webcam के लिए प्लस के बटन पर click करेंगे और इस scene का नाम हम दे देते हैं Logitech ठीक है जो भी आप नाम देना चाहो वो आप दे सकते हो मैं याँ पर केवल चेक करने के लिए यहाँ पर लिख रहा हूँ Logitech मैंने नाम दे दिया OK पर click करेंगे अब हमारा यह Logitech camera का scene यहाँ पर create हो गया उसके बाद यहाँ sources में plus के बटन पर click करेंगे यहाँ से हम video capture device select करेंगे और उसके बाद OK पर click करेंगे और यहाँ पर हम अपना जो webcam है C922 Pro stream webcam हमने यहाँ पर select कर लिया उसके बाद OK पर click कर देंगे तो अब हमारा जो Logitech camera है वो भी यहाँ पर show होने लगा है यानि हमारा जो दूसरा scene था उसमें हमने camera को यहाँ add कर लिया है इसके बाद अब हम तीसरा scene create कर लेते हैं जो हमने अपना rockwear का तीसरा webcam लगा रखा उसे भी यहाँ add करना है तो उसके लिए अलग से एक तीसरा scene create कर लेते हैं प्लस के बटन पर click करेंगे और यहाँ पर हम लिख देते हैं rockwear यहाँ मैंने लिख दिया rockwear उसके बाद OK करेंगे अब हमारा rockwear का scene या create हो गया sources में जाएंगे प्लस के बटन पर click करेंगे वीडियो capture device पर click करेंगे और OK करेंगे और यहाँ से जो हम camera select करेंगे वो हम select करेंगे rockwear का तो यह rockwear का camera यहाँ पर show हो रहा है इस पर click कर देंगे rockwear का camera हमने यहाँ पर select कर लिया उसके बाद koker बटेंगे, अब आप सबक्राइब करने मालो अब हमें पर देख सकते हो, अब हम इस तीन हो केमरे का Mr. meditation कर रहे हैं, तेन हो केमरों को अगर हमें एक एक करके स्ट करना हो तो उसके लिए हम यहां पर hotkeys बना दे रहे इनकी settings पर जाएंगे और यहां पर hotkeys में जाएंगे अब यहां पर हमारा जो camera है scene है हमारे उन scene को यहां पर देखेंगे यह हमारा DSLR camera वाला scene तो इसे हम कोई भी button यहां पर बना देते हैं मालो मैं यहां पर इसका 6 number बना देता हूं जब भी मैं अपना 6 number प्रेस क करूँगा तो हमारा जो camera DSLR camera वाला scene है वह show हो जाएगा और logitech camera वाला scene है उसका हम नाम दे देते हैं इसे हम 7 number की से बना देते हैं ठीक है 7 number मैंने इसे बना दिया और उसके बाद अब हमारा है rockwear का तो rockwear वाला यह रहा इसे हम बना देते हैं 8 number से ठीक है यह हमारा 8 नंबर हो गया apply कर देंगे okay कर देंगे उसके बाद मालो मैं 7 दबाऊंगा तो यह हमारा camera चेंज हो गया उसके बाद 8 दबाएंगे तो दूसरा camera चेंज हो गया और 6 दबाएंगे तो फिर से वापस आ गया इसी तरह से अब आप camera को change कर सकते हो इसके लावा यहाँ पर आप अपना scene transition लगा सकते हो जो भी आपको अच्छा लग रहा हो वो आप यहाँ से scene transition लगा सकते हो अब मालो आप चाहते हो कि एक साथ, तीनों camera को अपनी screen पर आपको दिखाना चाहते हो, तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, उसके लिए आपको एक अलग से scene create करना होगा, तो यहाँ पर फिर से एक scene create करते हैं, plus के button पर click करेंगे, और यहाँ पर हम लिख देते हैं, all camera, य अब यहां पर हम तीनों केमरे को यहां पर स्क्रीन पर एड़ करने वाले हैं अब स्क्रीन पर एड़ करने के लिए आपको क्या करना होगा सोर्सिज में जाना है प्लस के बटन पर किलिक करना है और यहां पर आपको एक ऑप्षन दिखाई देगा सीन का सीन पर किलिक करना है औ पहले हम इसे सेलेक्ट करेंगे, ओके करेंगे, ठीक है, तो यह हमारा DSLR कैमरे वाला सीन, हमारा यहां पर आ गया, इसे हम छोटा कर देते हैं, एक साइड में इसे रख देंगे, यहां भी रखना चाहो, इस स्क्रीन पर जिस जगे आप रखना चाहो, वहां पर आप इसे रख स क्लिक करेंगे, ओके करेंगे, यह हमारा Logitech वाला कैमरा यहां पर आ गया, इसे भी हम रिसाइज कर देंगे, और जहां भी आप स्क्रीन पर इसे रखना चाहो, वहां पर आप इसे इस तरह से रख सकते हो, अगर आपके इससे ज़ादे कैमरे हैं, तो उन्हें भी आप इसी कैमरा और रह गया, तो उसे भी हम यहां पर एड कर लेते हैं, सोर्स में प्लस के बटन पर क्लिक करेंगे, सीन पर क्लिक करेंगे, और यहां पर एड एड एग्जिस्टिंग पर क्लिक करेंगे, और यहां पर अब हमारा रह गया, कौन से कैमरा रह गया, रॉक वेयर वाला, तो rockwear का जो scene हमने बनाए था वो यहां से add कर लेंगे, देखते हैं कहां पर है, यह हमारा rockwear, इसे select करेंगे, ok करेंगे, अब आप देखो यह वाला भी हमारा scene यहां पर आ गया, इसे भी हम कर देते हैं minimize, इस तरह से आप तीनों scene जो भी आपको camera अपने show करने हैं, वो आप इस अब उसके बाद इसकी भी हम hot key बना देते हैं, जो all camera वाला scene है, इसकी भी हम hot key बना देते हैं, setting पर जाएंगे, उसके बाद hot keys पर click करेंगे, अब यहां पर हमें अपना scene ढूंडना है, जो हमारा scene था all camera, all camera वाला scene था, तो यह all camera वाला scene हमारा यहां पर आ गया, अब यहां पर आपको मालो तीन कैमरे एक साथ शो करने है, सारे कैमरे एक साथ शो करने है, तो इस तरह से कर सकते हो, अब मालो आपको DSLR कैमरा ही केवल शो करना है, तो इसके लिए 6 दबा दो, तो यह DSLR कैमरा आ गया, अगर आपको दूसरा कैमरा शो करना है, तो आप 7 दबा दो, आप 8 दबा दो और आप नौ दबा दो इस तरह से आप चेंज कर सकते हो जो भी आपका कैमरा है जो भी आपको आउटपुट चाहिए वो आप इस तरह से चेंज कर सकते हो जो भी कैमरा आपको शो करना हो वो कैमरा आप यहां पर शो कर सकते हो इसी तरह से मालो आप चाहते हो कि आप आपका पहला और दूसरा कैमरा एक साथ शो हो, आपको अलग-अलग scene create कर लेने हैं और उनकी hotkeys आपको बना लेनी हैं, इस तरह से आप कर पाओगे, तो दोस्तो इस तरह से बहुत ही आसानी से आप एक से ज़्याद है कैमरे को अपने PC से connect करके OBS में use कर सकते हो, अगर आपका कोई भी question हो, कोई भी query हो, आप comment box में comment करके पूछ लेना, आज के वीडियो में इतना ही दोस्तो, मिलते हैं अपने next वीडियो में, तब तक के लिए, जैहिन, one day, मातरम